हेलो फ्रेंट्स वेलकम टो योर चैनल मुवीस फैन इंडिया लिए जानते हैं Top 10 Underrated Movies के बारे में और वीडियो में मैं आपको इनकी IMDB और Rotten Tomatoes की रेटिंग भी बताऊंगा So let's start Number 10, Number 10 पात ये Dead Silence The Dead Silence मुवी रिलीज हुई 2007 में और उस मुवी के डारेक्टर है James Wan जिनकी बनाई गई कुछ famous मुवीज है ये The Conjuring, The Soap और The Insidious और मुवी के IMDB रेटिंग है 6.2 जो इस मुवी के हिसाब से काफी कम है और Rotten Tomatoes की रेटिंग तो आखे खोल देने वाली है उन्होंने इस मुवी को दिये 100 में से 19% जो काफी कम है लेकिन इस मुवी की सबसे बड़ी problem ये रही कि ये box office पर भी flop रही ये बनी थी 20 million में और इसने कमाई सिर्फ 22 million नमबर 9, नमबर 9 पाती है Solo A Star War Story Solo A Star War Story की IMDB रेटिंग है 10 में से 7 और Rotten Tomatoes की रेटिंग है उनकी भी सेम है 70% जो मुझे है और बहुत सारे लोगों को लगता है कि ये रेटिंग अराम से 8.5 के उपर जा सकती है और ये मुवी दूसरा पार्ट है 2016 माई Rogue One Star War Story और अगर मुवी की box office की कमाई पर जाएं तो इसकी कमाई इसकी रेटिंग से भी जादे खराब है ये मुवी बनीती 300 मिलियन में और इसने कमाई मात 392 मिलियन जो काफी कम है लेकिन अगर आप इस मुवी को देखेंगे तो आपको लगेगा कि ये मुवी इसकी रेटिंग और इसकी box office कमाई से ये इससे ज़्यादा डिजर्व करती है नमबर 8 पाती है The Gray The Gray मुवी रिलीज हुई 2012 में और ये मुवी बनीती 25 मिलियन में और इस मुवी ने कमाई अपने बजट से 3 गुना जादा 77 मिलियन लेकिन फिर भी IMDb और Rotten Tomatoes पर इसे अच्छी रेटिंग नहीं मिली इसे काफी underrate किया गया है IMDb की रेटिंग है 6.8 और Rotten Tomatoes की रेटिंग है 79% जो इस मुवी को देखती हुए काफी अच्छी नहीं है ये कहानी है कुछ लोगों की जो जा रहे होते हैं प्लेन से कहीं लेकिन तब ही उनका प्लेन क्रेस हो जाता है तो ये कहानी है उस सर्वाइवर्स की किवे किस तरह से सर्वाइव करते हैं ये कहानी है दो बच्चों की जिसमें है डैनी और वोल्टर जो खेलते हैं जातुर नाम का गेम जिसकी वज़े से उनका घर पहुच जाता है Space में तो हैना मूवी का कमाल का concept लेकिन ये concept IMDB और Rotten Tomatoes को अच्छा नहीं लगा IMDB की rating है 6.2 जो की काफी कम है और Rotten Tomatoes की rating है 75% जिसे आप ठीक ठाक कह सकते हैं लेकिन मूवी की box office पर कमाई बहुत जादे खराब रही मूवी बनी 65 million में और इसने कमाई सिर्फ 64 million लेकिन फिर भी मूवी काफी अच्छी है फिल्म रिलीज हुई 2001 में और ये मूवी है psychological horror movie लेकिन मूवी की IMDB rating है 6.5 और Rotten Tomatoes है 63 out of 100 जिसे देखकर आप ये समझ सकते हैं कि कि इस मूवी को काफी underrate किया गया है लेकिन मूवी की box office कमाई इससे भी ज़्यादे खराब है मूवी बनी थी 16,00,000 में और इस मूवी ने कमाई मात्र 3,80,000 डोलर लेकिन मैं आपको कहना चाहता हूँ कि इस low budget मूवी को आप मेरे कहने पर एक बार तो इस मूवी को ज़रूर देखेगा आपको ये कमाल की लगेगी नमबर फाइफ नमबर फाइफ पाथ ये दा कलेक्टर दा कलेक्टर मूवी के IMDb रेटिंग है 6.4 जो इस मूवी को देखते हुए काफी कम है लेकिन Rotten Tomatoes की तो इससे भी ज़्यादा कम है Rotten Tomatoes पर इसे रेटिंग दी गई है 29% जो ये मूवी बिल्कुल भी डिजर्फ नहीं करती ये इससे कही ज़्यादा रेटिंग डिजर्फ करती है लेकिन Rotten Tomatoes ने इससे नहीं समझा लेकिन उसक्त मूवी देखने वालों ने जरूर समझा क्यों कि ये मूवी बॉक्स ओफ इस पर हिट थी मूवी बनी 3 मिलियन में और इस मूवी ने कमाई 9 मिलियन और इस मूवी का एक सीक्वल और है जो आयता 2012 में दा कलेक्शन और मैं आपसे बस यह कहना चाहूँगा कि ये दोनों मूवी कमाल की है नमबर 4, नमबर 4 पात ये Friend Request Friend Request मूवी मुझे लगता है इस लिस्ट की सबसे ज़्यादा Underrated मूवी है Critics ने इस मूवी को Pure Garbage कहा है, Waste of Time कहा है और कहा है Crap जो हमें Rotten Tomatoes की रेटिंग में देखने को मिल जाता है जो है 17% out of 100 लेकिन IMDb की रेटिंग थोड़ी ठीक है 5.3 out of 10 और जब मैंने मूवी देखी और देखने के बाद मैं बस यह कहना चाहूँगा कि ये मूवी कमाल की Thriller Horror मूवी है और इस मूवी के साथ एक प्रोलम और भी रही कि कि ये Box Office पर फ्लोक रही ये बनी थी 9.9 मिलियन में और इसने कमाई मात 9.7 मिलियन The Rundown मूवी आई थी 2003 में और इस मूवी के कास्ट में है डुएन जोनसन मूवी की IMDb रेटिंग है 6.7 और रोटन टमेट उसकी रेटिंग है 69 परसेंट जो कि साफ दिखाती है कि कि इस मूवी को काफ़ी अंडर रेट किया गया है मूवी ने बॉक्स ओफिस पर कमाई 80 मिलियन और ये मूवी बनी थी 85 मिलियन में जो कि सुपर डिजास्टर परफॉमेंस है लेकिन अगर आप इस मूवी को देखें तो आप कहेंगे कि ये मूवी काफ़ी अच्छी है क्योंकि इस मूवी में हमें देखने को मिलते हैं दा रोक जो हैं बाउंटी हंटर के रोल में ये मूवी रिलीज हुई 2005 में और मूवी की कास्ट में है रोबर्ट डाउनी जूनियर लेकिन आइजन मैन भी इस मूवी को बॉक्स ओफ्स पर हिट नहीं करा सके इस मूवी को स्टूपीड गार्बेज और रोबर्ट डाउनी जूनियर की एक्टिंग को ओवर एक्टिंग कहा है जो मुझे तो बिल्कुल भी नहीं लगता जोन कार्टर एक ऐसी मूवी है जिसके बारे में क्रिटिक्स ने ऐसा ऐसा कहा है जिसके बारे में आप सोच भी नहीं सकते और बस मैं अपनी तरफ से क्रिटिक्स को बस यही कहना चाहूंगा फुलिम के IMDb रेटिंग है 6.6 और रोटन टैमेटो इसकी रेटिंग है 63% और इस मूवी ने कमाई 284 मिलियंस और यह बनी थी 306 मिलियंस में अगर आपने जोन कार्टर मूवी देखी है तो मैं आपको बता दू की इस मूवी के दो पार्ट और आने थे बलकि दूसरी मूवी की स्क्रिप्ट तो बनकर तयार भी थी लेकिन डिजनी ने इसके लिए मना कर दिया क्योंकि डिजनी को जोन कार्टर मूवी से हैपी थैंक्स वर वाचिंग एंड बाइ